नमस्कार दोस्तों मैं राजिश कपूर हर बार की तरह इस बार भी मौझूद हूँ टेक टॉक्स के एक नए एपिसोड के साथ दोस्तों अभी तक हम लोगों ने जित्ती भी चर्चाएं करी हैं आपको बहुत पसंद हैं आपकी मेल्स हमें आत मिलती रहती हैं आपके फून से हमें पता जलता रहता है कि आप हमारी एपिसोड को लेकर उतना ही एक्साइट रहते हैं जित्ते कि हम दोस्तों इस जर्नी के अंदर हम लोगों ने टेक्नलोजी गैप्स को समझा अच्छे से समझा एक्सपर्ट से समझा और अब हम शायद ही कह सकते हैं कि येस टेक्नलोजी के gaps बहुत ज़्यादा create होते जा रहे हैं gaps का मतलब होता है कि हमारी understanding उस technology के साथ में कैसी है वो कितनी दूरी पे हैं हम लोग और technology कहां भागती जा रही है इसके बीच में कोई gap होना नहीं चाहिए यह gap होगा तो हमारे से फाइदा उठाएंगे hackers हमारे से फाइदा उठाएंगे viruses ransomware हम लोगोंने इनको defeat करना है ताकि हमारा काम हमारा data बिल्कुल safely चलता रहे आज का हमारा topic जो है बहुत ही रुमांचक है और यह है data centers के उपर cloud का origination जब से हुआ data centers मानो एक तरीके से उनकी बाड़ सी आ गए जहां पर भी हम देखते है data centers की भर्मार नजर आती है इंडिया हो या इंडिया के बाहर आज data को संभालने के लिए हर व्यक्ति अपने अपने setups के साथ में ready है और उस setup को हम बोलते है data centers आज इस topic को हम गहराई से discuss करने वाले हैं हमारे साथ दो experts रहेंगे आप तो जानते ही है G.I.S.P.L. consulting इस शो का जनमदाता जो है उसने हमारे को यह मौका दिया कि हम technology को हम discuss कर सकी तो उनका एक expert तो यहां रहना बनता ही है तो आईए सबसे पहले हम स्वागत कर लें धीरच जी का धीरच जी बहुत दो स्वागत है आपका नमश्कार जी सो धीरच जी को हम लोग service matter expert के नाम से बहुत खुबी जानते हैं और definitely में उनको SME के नाम से यहां पर इडरेस भी करता रहूंगा और compliance के विशे में उनसे चर्चा भी करता रहूंगा लेकिन compliance data center के लिए कहां तक जुरूरी होती है data center आखिर करते क्या है data center के अंदर हम लोग hosting करते हैं या और भी कुछ करते हैं यह सब जानकारी हम लोग लेने जी आपके जैसे व्यक्तियों से ही यह शो बनता है नहीं दोस्तों सो मैं इससे पहले कि यह शो का आगास करूं आपके सामने नंबर्स हैं जी एस पील के और आपके सामने डेटेल्स हैं समीर यादव जी की net for choice से अगर आप जूनना चाहते हैं उनकी services लेना चाहते हैं डेटा को सेफ रखने का वाइदा करता है तो आएए शुरू करते हैं सवीर जी हम लोग आज बात करने वाले हैं डेटा सेंटर की और डेटा सेंटर में हमारे क्लाइंस के डेटा की सिक्योरिटी की सबसे पहले आपसरी जाना जाते हैं आपने डेटा सेंटर को अपना as a field of employment as a field of profession क्यों चोना? जो हमने फिल्ड को चुना, इसलिए चुना कि जिसे साफ से डेटा हमारे पास collect हो रहा है, जिसे साफ से हमारे डेटा की प्राइटी बढ़ रही है, जो हमारे पास demand बढ़ रही है, डिफरेंट डिफरेंट बेए में, चाहे आज मैं एक छोटा सा एजामपल मैं चावडी बज जिसे से, ऑनलाइन का मतलब यह ही है कि हम डिजिटली कितना इनेबल कर रहे हैं, तो अगर मैं एक छोटे वर्ड में स्टार्ट करूं कि नेटफर्ट जो हमने स्टार्ट किया, तो हमारा भी विजन यही था कि हम अपने कंट्री का डेटा हम अपने पास रखें, विकाज अगर उनका कंजिउ मर उसिकthen को एकसिस करता है तो उसको इतना टाइम लगता है कि सायद इंट्रेस्ट ही हट जाता अगर मैं वही आफसे सिंपल सा बोलूँ कि अगर आपका सिंगल क्लीक पे पर आपके पास आता है तो आपका इंट्रेस्ट बढ़ता जाता है बर्ट वही कि लोगों को यह डर है कि डेटा सेंटर पे अगर डेटा रखा गया तो हमारा नहीं रहेगा वो वो कहीं ना कहीं लीक हो जाएगा क्या यह मैं एक चीज़ कहना चाहता हूं मैं बहुत सिंपल सा बात कहूंगा आज हम अपना पैस पैसा बैंकों पे रखते हैं बट बैंकों से क्या पूछते हैं कि हम अगर हमारा पैसा लेगे चले जाओगे तो क्या होगा कुछ में कंट्रोल करती है उसका यक Grande करती है कि हां अगर आपका है अपकि नेट्फर कर रहे हैं अपकी मार्का उ Wars देटर जिसे उनुका लाजमी है इस बात का करना क्योंकि डेटा डेटा कहा है तो हमारी प्राइबसी है तो हम आपको क्यों दे जैसे हमारा सता है उस पैसे को करने के लिए आपका पैसा आपकी जेब से चोरी हो सकता है बट बैंक से वो जबाब देता कि आपका पैसा कहा गया है उसके पूरी ट्रैकिंग होती है उसके पूरी इंफोर्मेशन होती है तो इसलिए हम लोग कंप्लाइंस डेटा सेंटर है इस में डरने की बात नहीं है आप कंप्लाइंस पूस सकते हैं आप अपनी क्लियरंसी ले सकत तो इस वज़ा से सेफटी जादा नहीं होती है लेकिन जहां हम बात करते हैं इतने बलक अफ डेटा की और आज भी और्थोडॉक्स तिंकिंग के हम बात करते हैं तो कंप्लाइंस कितना बड़ा रोल प्ले करती है और कैसे हम लोग इस शो के माधियम से अपने दर्शकों को हम जो कर सकते हैं कि टिडा आपका जो है वह वाकिये में चेह जा रहा और कहीं नहीं आकरहिं इससा के सरकार का बगड़ा है यह उश्यूर को ने कि लिए um लुग सेफ हैं कि लिए जो यह होता है विए इसके लिए साघ्ल ने यॉट्रम Gowoday fresh standards होते हैं वो डेटा की security के लिए अलग अपनी और प्रफ से best practices implement कराते हैं अब जो डेटा सेंटर अपने organization के अंदर डेटा रखता है अपने अपने डेटा के डेटा सेंटर के अंदर डेटा रखता है वह डेटा जितने भी इसारे compliance होते हैं वो different different वो करता है सबसे basic जो compliance होता है वो ISO 27001 होता है जो कि जितने भी data centers होते हैं वो सारे के सारे उस compliance को adopt करते हैं डेटा compliance क्या है कि best practices है क्योंकि जब हम security की बात करते हैं तो we focus on the four four piece product place process and people जो लोग उस data center में काम करते हैं वो कैसे ensure करें कि data secure रहे वहां पर जो रिस्क हैं उससे लोगों से related data leakage related उनको हम कैसे ensure करें कि वो कम से कम हो वो minimize हो सके वो mitigate हो सके उसके बाद जो आपका product है उसको समय समय पर भी assess the product उसको हम assess करते हैं technical assessment करते हैं जिससे कि उसमें जो technical vulnerabilities है जो यूज कर रहे हैं data storing के लिए उसमें जो technical vulnerabilities हैं जो communication में technical vulnerabilities हैं उनको mitigate किया जा सके उसके लावा जो physical security data center में availability बहुत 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 concern होता है तो उसके लिए जो physical security जो data center की रहती है उसको एक set of standard maintain करा जासे कि जिससी जो रिस्क है physical security का physical data theft का वो minimize किया जा सके तो आपने यह समझा होगा जरूर दीन जी ने बड़े विस्तार से हैं कि नहीं है और यह चीज़ इंशूर करती है जी एस पील कंसल्टिंगी टीम जिनके नंबर्स लगाता रहे हैं अब ध्यान रखेंगे तो डिफिनिटली आपको इन से कुरगाउं आपको अड़ेस करना चाहिंगा कि जैसे अपने कंप्लाइंस की बात करें तो जब हम डेटा सेंटर के लिए सबसे पहले वह जगा है कि उस बिल्दिंग के आसपास कोई ऐसे जगाई तो नहीं है किवहाँ पर कोई आसे फ्लर्स या कुछ भी ऐसे एक्टिविटी हो सके जिसकी तुरू कि पिस्कल सीक्यों बहुत जादा इसके जरूरी हुता ने नहीं बात करने तो 3 parameters जिसमें बहुत ज़्यादा major करते हैं पहले जो आता है वो आता है power power का हमारे पास सोस क्या और ठीक है दूसरा हमारे पास सक कूलिंग में हम डेटा सेंटर को कूलिंग देते हैं ओ Ooh पूलिंग नॉर्मल कूलिंग नहीं यह थी जो आप घर पे बॉस्के बाद वे दूसरा बनाते हैं तो सबसे पहले इस चीज का ध्यान रखते हैं कि डेटा सिंटर्वर पे ना तो हम लोग तो नेटफर च्वाइस के बहुत ही इंट्रेसिंग चीज उनने बताई फिजिकल कंप्लाइंस के बारे में आपके साथ हमारी चर्चा जो चर्चा रहती है हमारी ज्यादा तर हमारी एक वर्चुल यानिके सॉफ्ट्वेर बेस्ट या जो की हमारी कंप्लाइंस जो है नोगा जाना तो कुछ कहना चाहें कि सकेंबर सुफिजिकल स्क्रीड में डेटा सेंटर के लिए मल्लेयर स्क्रीड होती है मैं एक्लेयर होगी वहां पर आपको स्क्रीड चैक होगा आपका एकस आजिए अडिफेकिशन दिखी जाएगीघ आपको प्रॉपर उसके बाद एक करते हैं तो वहां पर थार्ड लेवर एकसेस होता है आपका आपका उसके बाद अप्डेट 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 तो थी एर डिटा स्क्यूर्टी के तुरू आप फिजिकली अंदर जा सकते हैं हम लोग बात करते हैं कि वर्चुल एकिसी वर्चुल एसिट के उपर अपने कंप्लाइस की तो ज्यादा तर यह देखते हैं कि कहीं टैक्स हो जाएगी तो रिकवरी कैसे पॉसिबल हो बायेगी या फिर हो जिए ना या फिर हम लोग हैकिंग के कुछ चांस नों कि वह आगे अपार ज़िए सब्सक्राइब दोर याज न करना गया भी जो करनेंगे विर डियू है यह और लिए प्रिम निधिका जी बहुत इंच्रेस्ट्रीच अपका कि अगर जिसे सहब से में एंक्रीस ओ्रक्रीज कर दोड को तुसके पास बीदा सिन्टर के पास क्या प्रोजदान है Wifi कि प्रोजडा संपस्थ T तो आप लेपटाप में हाड़ राइब उसका थिक तेराबाइट का दिस्क लगा है तो एक तेराबाइट का होता है तो आज आपके पास एक टीबी का डेटा और कल आपका बढ़ने वाला हम अपने वाल यूज़ करके दूसरी हाड़ लगाते हैं तो उस पर क्या होता है डेटा सेंटर के पास एसा प्रविज़ान होता है कि हमारे पास मुल्टिपल डेटा का प्रविज़निंग होता है विद विदाउट इनी डाउन टाइम सब्सक्राइब कि यूजिंग आर टूटन सॉपर हैं अब इस यह का प्रविज़ करते हैं तरम सब्सक्राइब करते हैं अभी एक और कॉलर जोड़ गई है हमारे साथ में मंदीप हैं जी मंदीप अपना कुशन पूच सकते हैं अब आपर आप से अधर आप से बादर करना जाहां गाओ जी हम कंप्लाइंस की लगातार बात करते हैं आए 827001 के बारे में अभी आपने बताया भी है यहां पर बात सिर्फ डेटा सेक्यूरिटी की नहीं है आप जो पूच रही है मंदीप वो तो उनका अंसर मिली जाएगा उसके अंदर डेटा डिफिनिटली सेक्यूर करना एक जिमेवारी बन जाती है एक डेटा सेंटर की लेकि सब्सक्रण को कि अइपने नेट्वर्क बबागी में रहे है यह कि आपके आपके पास अग्र mina में आपका लिछ होता है तो यह उसे सीटं में इनकीयर के पाकी तूसरा रहें बात saky por लुग यवो बैंको प्रोसस्अपर्स सफ्क्राइब क्या कर सकते हो तो आप का तेंस्द कि अनलötर इसो में वंद्रफ कर सकते हैं, युरत कर सकते हैं तो आप इस देने नेगोशेटर कर सकते है and on service here इसको इतना स्ट्रॉंग बनाई है डेटा का बैकप इतने अच्छे सा रखिए कि अगर कुछ डेटा आपका लॉस होता भी है तो मेनत कर लीजिए डेटा को रिट्रीव करने के लिए लेकिन इन लोगों को रांसम देके उनको पोशत मत कीजिए यही मेरा कहना होगा समीर आप आप ने सुना अभी धीरजी ने जो बोला मैंने कई दफा यह नोट किया है कि डेटा सेंटर्स जो है वो एक बार कंप्लाइंस करवा लेते हैं उसके बाद हो समय तो जब कभी कोई एक्सीजेंसी होगी तो हम उसके बाद उसमें फिर से उनसे ले लेंगे क्या यह पॉलिसी एक बनेंसी है तो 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 हम उसके लिए होता है यह सब मिए उनसा और गफिर वादिवट किकासा पटो इसी बीच प्राउंट्स्सी प्रांप्टा रहे है और कर दो आपके जो आटिए एक पाका कोशन में देख एक पार कोशन में आपका कोशन मनें यूदेजी तावल को ऊसे अप्र में देल्डी यू आख देख बाला हूं यू इसके क्यों पोर्त वेचेटेशन में वांट और पास ठीजानिये इसके शकाडोर ही फटेशनिक देली व होक आपका प्रोसेस करते हैं तक चरना चाहांगा इस के बेरा सेटर नहीं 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 प्रोसेस कर रहे हैं वह एज पर लौ जो भी कट्री का GDPR है यूरोपीयन के लिए हमारे लिए प्रयोपीयन लिए इंडिया में अभी इंडियूस हुआ है अभी जैसे हमने पहले पहले भी बोला है कि डेटा प्राइबीसी का लो हमारे आया है तो आपको वह कम्पलाइं करना ह लिए पौनियों घरथ करने के लिए उनका पुरा स्टेंडर है जो आपको इंपलीमेंट करना पड़ेगा is not only data center in other part of your organization as well so इसमें लगातार आप दोगों को अपने अपको अप्डेट करते रहना ज़रूरी हो का मेखल कोई भी compliance है it is a continuous approach आपको हमेशा अपने आपको update और upgrade करना पड़ेगा यह one time activity नहीं है अगरा पुस्यों हमारे पास आठा है चांदी का जी जानि जी बता है क्या पूछ उछा आँ है data center downtime can be costly and disruptive what strategies and technologies are being used to minimize the risk of downtime and ensure high availability basically which you are which you are talking about downtime so data center in the parameters data center which we talk about tier 3 and tier 4 so tier 3 you are claiming that I have 99.95% ज़ली डेटा सिंटर कोई डाउं टाउं टाइम इसलिए नहीं ऑता है, अगर आप देखो कि तो N1 का काम कराई न प्लस न का मतलब क्या होता है, कि आपका एक सोर्स होता है, मालव आपके पास UPS है, तो UPS के साथ एक बैक आप में UPS और लगा उता है, कि अगर एक UPS डाउं हो देते हैं तीसरा जो होता है पुलिंग भी एन प्लस वन पे काम कर रहा तो अगर एक हमारा एसी एक प्रेसिजन अगर डाव हो जाता था दूसरे से हमारा चलता रहता है सो जो मेरा में एड्रेस है जो हम एक एंड यूजर जो समझता है उसका अप्लिकेसं हम एक सर्वर लेते अपका रं कर रहा हिए और अपका डाउन टाइम हैगा उस पर डेटा सेंटर का नहीं कोई पोल्ट होता है सब्सक्राइब करते हैं अगर आप वर्चुलाइशन पर जाते हैं तो हमारे पास एच्छे इन्वार्मेंट है जहां से अध्रेस कर सकते हैं दिरजी यह तो इन्द समझाया डेटा सेंटर की डिटनिसी के बारे में उसके फीचर क्या पावर का कैसे वाइक अब लिए ना होता है माल लीजे कि मेरे काफी यूजर्स इंफैट यह जाना चाहेंगे एम शूर कि अगर हाड मदब हाड़ वेर ही बैठ जाए सर्वर ही किसी कारणों से इस्तेमाल करने लाइक ना बचे तो इमीडेटली क्या हम लोग अपने कारेवाई किसी दूसरे सर्वर पर कर सकते हैं शिफ्ट हां अगर आपका जो अगर आप वीम यूजर्स कर रहे हैं तो आप वीम का बैक का हमेशा अपने पास रखोगी अगर तो जो डाउन टाइम वो बहुत मिनियूम दोस्तों यह जानकारी जो है बड़ी इंपोर्टन है आप आम शूर तून इन है और हमारे साथ साथ आप सिंक्त भी है तभी आप इस जानकारी का पूरा बहतरी लाब उठा सकेंगे फिर भी यह नंबर्स जो मैं धीरजी के यहां हूं इन से कनेट करने के लिए ही दे रहा हूं कुछ भी डाउट हो इन से डिफिनेटिया बात कर सकते हैं इसी बीच हमारा नेक्स क्वेशन आ रहा है निधी पूछन चाहती है कुछ जी निधी पूछे है अब आपने देखा होगा मेरा लाज्ट एंसर जो मैंने रीपीट किया सो डियार का जो केस में आता ना अजित आपके एंचे से ही रिटेट है थोड़ा सा चेंज है ट्यार जो बिसक्ली होता है इस डिजास्टर इक लोकीशन मालीजी आपका देटर इसे नोड़ा में इन ए आपके डेरा कर रहा है और सम्हाव कोई ho गया है यहां पहले असा एक्टिविटी हुआ जहां पे बंद हो गया है यहां फिस ऐसा वहीं जहां पे भुकम हुग्द मतलब डेटा सिंटर विछो टॉटली डॉटल हो गया जिसका जो डिश्टेंस होता है मिल्मग फाइट किलोमेटर होना चाहिए मतलब कि अगर एक लोकेशन आपका नोइडा है तो दूसरा डियार जो प्रेट करोगी मिनमम जो आपका लोकेशन होता है 200-500 के जाता ही होना चाहिए क्योंकि आपको पता कि हर 100 किलोमेटर में आपका सारा रेटिकल से चेंज होता है तो जब भी हम डियार की केस में बात करते ह कि अगर मेरा डेट से चल जाएगा बिल्कुल चल जाएगा लेकिन उसके लिए आपको सेम कम्प्यूम्ट लगाना पड़ेगा विस्तार संजाया हमारे को भी समीर जी ने और इसी बीच एक कोशन और रहा है मिस्राज शेटी जी राज जी बताईए सर आपका जो मैं प्रिश्शन समझ बाघ रहा हूं आपने एडरेस करने की कोशिज करी है कि आपका आप इंडिया बेस ओगनाजिशन हो आपका जो जो गोस्टिंग है जो आपका डेटा सेंटर हो इंडिया में है और आपके जो रिस्पेक्टिव क्लाइंट है वो बेस्ट आउट आप केनिया है और जब आपका अप्लिकेशन यार्पी ओपन करते हैं तो उनको लेटेंसी का इसू आता है देखिए हमें इसे बहुत एक सिंपल व करते हैं तो पहला मेरा से अगर आप इंडिया से ही सर्फ करना चाहते है उसे तो आप सीडिन यूज कर लें जो आपके जो आपका अप्लिकेशन उसको कैसिंग में कर देगा और जब आपका कस्टमार उसे ओपन करेगा तो उसकी डिटेंसी है वो कम करतेगा दूसरा या तो Google.com यह चाहिए आप यहां से कोली चाहिए थे तो जैसे ही अगर अपने अप्लिकेशन पे आप अप यहां करते हैं का तो आप का इस्टी आचीप हो सकता है तो अप लेटेंसी इस नौट ऋदिय। यहां पर दिने जी एक सवाल मेरे जहने उठा है वो यह कि मान लीजिए कि हम किसी ऐसे कंट्री से अपरेट कर रहे हैं जहां पर डेटा को हम लोग बाहर नहीं रख सकते हैं तो वो स्टिक्चर उसके अलाओ नहीं करते हैं तो लेकिन लिटेंसी का इशू भी बहुत आ रहा है तो क्या यह पॉसिबिलिटी बनती है कि कुछ हम कंप्लाइंस ऐसे करें या उनको ऐसा सर्टिफिक्शन दिलवा दें जिससे कि तसली यह गरन्मेंट को हो जाए कि यस अगर अगर बाहर रखते भी हैं तो ही सेफ कई वर अगर आपका लौ एलाओड ही नहीं कर रहा है देटा को बाहर लेके जाने के लिए तो आप नहीं लेकि जा सकते हैं कि क्या डेटा है जो आप बाहर नहीं लेकि जा सकते हैं लेकिन और इस कंट्री के अंदर अपने देश का डे किसे लेकिन अगर जो रिस्टिक कांट्री नहीं है उसमें अगर आप डड़ा को स्टोर करते हो तो विद शेटें कंप्लाइंस आप ड़ेटा को स्टोर पर सकते हैं समीर जी एक कोश्चन में आपके लिए दिरजी से पूशन अगाओं दिरजी जैसे कि अब डेटा सेंटर्स हैं उनका ओड़िट होना है और और से पहले डिफिनिटली एक एक्साइटमेंट रहती है कि हम लोग क्लेर ले पाएंगे कि निले पाएंगे ऐसी क्या चीज़ें इंशोर करनी चाहिए कि डेटा सेंटर बेफिकर हो जाए कि हम डिटा ओड़िट हो जाए कोई दिकत नहीं दिखिए डेटा सेंटर के अंदर आपको जो कुछ मेजर मेजर आपको बताना जाओंगा सबसे पहले आपको फिजिकल स्कुर्टी का ध्यान रखना है डेटा सेंटर का कि जो फिजिकल आप एक्सस दे रहे हो जो आप लिस्ट ऑफ एक्सस हैं आपके पास अप्रूब होना चाहिए उसके अलावा और को विजिटर रहता है तो उसके लॉक लॉक्स आपको कैप्च्छर करने से हैं आपके डेटा सेंटर 24x7 cc tv की मॉनिटरि में रहना चाहिए आपको इंशो करना चाहिए कि जो आपकी केवलिंग है डेटा सेंटर की डेटा केवलिंग और इलेक्टिकल के वह अलग डग से आए आपको उसकी हुमिनिटी का उसकी आ आपको लॉक्स प्रॉपर होने चाहिए यह बेसिक बेसिक चीजें आपको इंशो करना पड़ेगा तभी आप किसी डेटा सेंटर कंप्लाइंस को क्लियर कर सकते बहुत बढ़िया दोस्तों यह एपिसोड और यह सीरीज यहां कंक्लूड होती है इस एपिसोड से लेकिन डिफ सब्सक्राइब करना चाहते हैं जिनकी वजह से सीरीज पॉसिबल हो पारी है क्लावड एक्सेस जिनके योगदान से हम लोग इन सब एक्सपोर्ट को यहां बुला पाते हैं इन दोनों ही प्लाटफॉर्म का हम लोग तहे दिल से शुक्रिया करना चाहते हैं और यह कि सर्विसेस का आप भी लाब उठा सकें बहुत बहुत शुक्रिया है